हेलो फैंस वैलकम टो आवर योट्यूब चैनल लाइफ एक्स नमस्कार दोस्तों आपका हमारे योट्यूब चैनल लाइफ एक्स पर हार्दिक स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको निवेदन करना चाहेंगे कि अगर आपने हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सकाइब नहीं किया है तो किर्प्या पहले इसे सब्सकाइब करें और हमारे चैनल पर एविलेवल बेल आइकन को एनेबल जूर करें ताकि हमारी आने वाली अगली वीडियो के बारे में आपको यूही जानकारी मिलती रहे तो चलिए दोस्तो इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तो आज हम लाइफ एक्स पर आपको एक कैसे नुस्के के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके इस्तेमाल से आप किड्नी स्टोन से राहत पा सकते हैं दोस्तों किड्नी स्टोन यानि की गुर्दे की पत्री की समस्या आजकल आम सुनने को मिलती है गलत खान पान इसकी खास वजे हो सकती है शुरू में गुर्दे की पत्री का पता नहीं चलता लेकिन जब इसका ऐसेहनिय दर्द होता है तो इसे बरदाश्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है इसका सही समय पर इलाद ना किया जाए तो परशानी और भी बढ़ सकती है वैसे तो किड्नी स्टोन की परशानी होने पर इसकी डाक्टरी जांच करवाना बहुत जरूरी है इसके साथ साथ आप कुछ ग्रेलू पायों से भी गुर्दे की पत्री से राहत पा सकते हैं चुकंदर सेहत के लिए बहुत लाबकारी होती है लेकिन इसका पत्री के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है इससे आपको जो फाइदा होगा उसे जानकर आप दंग रह जाएंगे दोस्तो इस ट्रिंग को बनाने के लिए आपको जो समगरी चाहिए वो इस परकार है आदा गिलास पानी, 4 टेवल स्पून चुकंदर का रस और 2 नीबू का रस दोस्तो इसका इस्तिमाल कैसे करना है? तो चलिए जानते हैं सबसे पहले आदा गिलास पानी ले अब इसमें चुकंदर और नीबू का रस अच्छे से मिलाएं दोस्तो रोजाना रात को खाना खाने से पहले इस रस का सेवन करें आपको कुछी दिनों में गुर्दे की पत्री से राहत मिल जाएगी और आपकी सहत फिर से तंदरुस्त हो जाएगी तो दोस्तो ये था हमारा आज का डोपिक जिसमें हमने आपको बताया एक ऐसे ग्रेलू ड्रिंक के बारे में जिससे आप असानी से गर पर गुर्दे की पत्री से राहत पा सकते हैं दोस्तो अगर आप भी गुर्दे की पत्री से प्रषान हैं और इससे जल से जल छुटकारा पाना चाते हैं तो हमारे द्वारा बताएगी इस जानकारी को जूर अपनाए और गुर्दे की पत्री से जल से जल छुटकारा पाएं उमीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आए हम जल दी मिलेंगे आपको एक और नई वीडियो के साथ थैंक्स फो वाचिंग